जय हिंद दोस्तों, मैं फिर से नई वीडियो के साथ उपस्थित हूँ आप लोग के सामने। जैसा कि आप लोग थंबनेल में देख रहे हैं, तो दोस्तों मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं window AC का CSR connection आप कैसे कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, बहुत आसान तरीका है। जो भाई इस लाइन में काम करना चाहते हैं या कर रहे हैं उनके लिए कनेक्शन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों तो इस वीडियो में बहुत अच्छी तरह से समझाया गया है, यानी कि बताया गया है। जो भाई इस वीडियो को देख लेगा उसको अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिलहाल मैं आपको सब कुछ दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों इसके पहले मैं CSR connection का मैंने वीडियो बनाया था, वो बाहरी बाहर था, लेकिन दोस्तों मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं जो एसी के अंडरग्राउंड का होता है, यानी कि window AC का जो अंडरग्राउंड का पीएसआर कनेक्शन होता है वायरिंग, तो आप कैसे रियल में कर सकते हैं। तो वो आप लोग बने रहिएगा। जब आप लोग इस वीडियो को देखेंगे तो आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे इस वीडियो में क्या बताया गया है। दोस्तों बहुत ही अच्छे तरीके से बताया गया है। फिलहाल दोस्तों मैं इसका डायग्राम दिखाता हूं, डायग्राम से आप अच्छे से समझ पाएंगे। तो मैं आपको सबसे पहले डायग्राम दिखा देता हूं। इसके पहले मैंने वीडियो बना चुका हूं, जो भाई उस वीडियो को देखे होंगे वो अच्छे से समझ पाएंगे। फिलहाल दोस्तों यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी को जरूर दबाएं दोस्तों, ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फिलहाल मैं आपको दिखाता हूं इसका डायग्राम CSR का, यानी कि window AC का CSR connection आप कैसे कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूं। तो सबसे पहले मैं आपको डायग्राम दिखाता हूं इसका। window AC का CSR connection है, यानी कि उसका डायग्राम है। तो मैं आपको डायग्राम के माध्यम से समझा देता हूं। उसके बाद मैं आपको वायरिंग करके भी दिखाऊंगा किस तरह से किया गया है। तो आप लोग बने रहिएगा। जो भाई इस लाइन में काम करना चाहते हैं या कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा से पूरा वॉच करिएगा, कहीं भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं एक एक स्टेप समझाने वाला हूं। दोस्तों ऐसा वीडियो आपको कहीं भी यूट्यूब पर नहीं मिलेगा। तो फिलहाल मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, तो आप लोग पूरा से पूरा वॉच करिएगा इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा इसमें कौन कौन से सामान लगते हैं। फिलहाल दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा इसमें कौन कौन सामान लगते हैं CSR connection के लिए, तो आप लोग बने रहिएगा। तो सबसे पहले ये देखिए रेगुलेटिंग स्विच है, यानी कि रेगुलेटर स्विच है हमारा। इसमें दोस्तों ऊपर वाले साइड से चार पिन निकले हुए हैं। उसके बाद नीचे आएंगे तो इसमें दो पिन निकले हुए हैं। तो फिलहाल जो ऊपर वाला साइड का चार पिन है तो इसमें से तीन हमारा चला जाएगा ब्लोअर मोटर में, यानी कि हाई लो मीडियम। ये देखिए जिस तरह से गया हुआ है, तो आपका भी ऐसे ही कनेक्शन होगा। उसके बाद एक पिन बचता है तो हमारा एक पिन से सीधा चला जाएगा कंप्रेसर में। कंप्रेसर के बीच में हमारा एक थर्मोस्टेट लगेगा। थर्मोस्टेट से होते हुए ये देखिए चार नंबर पिन पे आपका जाएगा। तो आप लोग इस डायग्राम के माध्यम से देख सकते हैं। तो हम थोड़ा जूम कर लेते हैं। ये देखिए चार नंबर की पिन पे गया हुआ है। उसके बाद ये देखिए हाई लो मीडियम सीधा आया हुआ है, ब्लोअर मोटर में लगेगा। ये देखिए उसके बाद इसमें दो छोटे छोटे तार निकले हैं, वो लग जाएंगे सीधा आरसी यानी कैपेसिटर में लग जाएंगे। तो आप लोग देख रहे हैं।
उसके बाद ये देखिए आपका जो है स्विंग मोटर, स्विंग मोटर में दो पिन निकला हुआ है, एक पिन हमारा फेस में चला जाएगा और एक हमारा न्यूट्रल हमारा पाँच नंबर पे चला जाएगा स्विंग मोटर का। उसके बाद एक ब्लोअर मोटर का न्यूट्रल चला जाएगा पाँच नंबर में, यानी स्विंग मोटर और ब्लोअर मोटर का न्यूट्रल पाँच नंबर पे चला जाएगा। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये देखिए हमारा एक वोल्टेज रिले है, इस रिले में हमारा सब कुछ कनेक्शन किया गया है। तो जैसा कि आप लोग देखेंगे अभी। उसके बाद ये देखिए हमारा कंप्रेसर है नीचे, तो मैं आपको एक एक स्टेप बताता हूँ। उसके बाद ये देखिए दोस्तों कंप्रेसर के कॉमन से एक तार निकलेगा और सीधा जाएगा पाँच नंबर पे। उसके बाद थोड़ा हम जूम कर लेते हैं। उसके बाद ये देखिए एक चार नंबर से और एक नंबर से, यानी कि हमारा स्टार्टिंग कैपेसिटर लग जाएगा। ये देखिए एस सी लिखा हुआ, तो मैं इसका मतलब हो गया है स्टार्टिंग। उसके बाद ये देखिए चार नंबर से और दो नंबर से एक तार निकलेगा, सीधा हमारा आरसी यानी कि कैपेसिटर में लग जाएगा, रनिंग कैपेसिटर में। तो आप लोग देख रहे हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार से आपका कनेक्शन होगा, बहुत आसान तरीका है। इस डायग्राम के माध्यम से यदि आप कुछ समझे रहेंगे तो वीडियो में बड़े आसानी से समझ पाएंगे। फिलहाल आप लोग इस वीडियो को पूरा से पूरा वॉच करिएगा, उसके बाद मैं आपको इसका कनेक्शन करके दिखाऊंगा। तो चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं और दिखाते हैं। देखिए ब्लोअर मोटर से तीन तार निकले हुए हैं, एक हाई लो मीडियम, तीनों हमारा रेगुलेटिंग स्विच में लगेगा। उसमें से एक पॉइंट खाली है हमारा, वो कंप्रेसर में लग जाएगा। उसके बाद ये देखिए एक पिन से दो तार निकले हुए हैं, तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। उसके बाद ये देखिए हमारा थर्मोस्टेट है, थर्मोस्टेट से दो पिन निकले हुए हैं, एक पिन हमारा चला जाएगा रेगुलेटिंग के स्विच में जो खाली है कंप्रेसर का, उसी में लगेगा। ये देखिए लग गया है। उसके बाद ये देखिए स्विंग मोटर है हमारा, जो एक पिन से दो तार निकले हुए हैं, एक हमारा स्विंग मोटर में लग जाएगा। ऊपर स्विच दिया है ऑन ऑफ करने के लिए स्विंग मोटर को। उसके बाद ये देखिए वोल्टेज रिले है, थर्मोस्टेट का एक पॉइंट चार नंबर में लग जाएगा। इसमें चार पाँच दो एक नंबर वाइज होते हैं। उसके बाद देखिए स्टार्टिंग कैपेसिटर है, एक हमारा एक नंबर में लगेगा, एक हमारा चार नंबर में लगेगा कैपेसिटर, यानी कि स्टार्टिंग कैपेसिटर। उसके बाद ये देखिए रनिंग कैपेसिटर है हमारा, हमारा स्टार्टिंग पॉइंट से आएगा एक दो नंबर में लगेगा। उसके बाद आरसी यानी कि रनिंग, रनिंग पॉइंट हमारा चार नंबर में लगेगा कैपेसिटर का। तो आप लोग देख रहे हैं इसी प्रकार से कनेक्शन किया गया है, जिस तरह से मैंने डायग्राम में बताया था आप लोगों को। उसके बाद ये देखिए छोटा वाला कैपेसिटर है, यानी कि आरसी रनिंग कैपेसिटर है। तो हमारा ब्लोअर मोटर का दो छोटे छोटे तार हैं, ये देखिए हमारा रनिंग कैपेसिटर में लग गए हैं। उसके बाद ये देखिए ये हमारा सब न्यूट्रल वाला है, न्यूट्रल का पिन बॉक्स बना हुआ है। तो हम एक एक करके न्यूट्रल सबको देंगे, ब्लोअर मोटर, स्विंग मोटर। उसके बाद इसी में से एक न्यूट्रल में से हमारा चला जाएगा पाँच नंबर में। उसके बाद एक न्यूट्रल हमारा चला जाएगा ब्लोअर मोटर में, यानी कि रनिंग कैपेसिटर में लगेगा।
उसके बाद हम इसी में एक न्यूट्रल देंगे, जो फेस है और न्यूट्रल होता है, एक इसमें हम न्यूट्रल लेंगे। उसके बाद दूसरा वाला जो स्विंग मोटर का तार लगा हुआ है उसमें हम एक फेस देंगे। तो हमारा एक न्यूट्रल एक फेस चला गया है। तो फिलहाल हमारा ये देखिए कंप्रेसर का बचता है, तो कंप्रेसर का कंप्रेसर का कॉमन वाला पिन पाँच नंबर में लग गया है। उसके बाद कंप्रेसर का स्टार्टिंग पॉइंट दो नंबर में लग गया है। उसके बाद रनिंग पॉइंट हमारा चार नंबर में लगेगा कैपेसिटर में। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं इसी प्रकार से कनेक्शन होगा हमारा। तो दोस्तों ऐसे ही आपको करना है, बहुत ही आसान तरीका है। मैंने डायग्राम के माध्यम से आपको सब कुछ समझा दिया था, जो लोग डायग्राम देखे हुए थे। उसके बाद ये देखिए क्लैम्प मीटर है। क्लैम्प मीटर का प्रयोग जब हमारा कंप्रेसर ऑन होता है तो वह ये इस क्लैम्प मीटर से पता चलेगा कि हमारा कंप्रेसर हाई एम्पियर ले रहा है या नहीं ले रहा है। ये देखिए हमारा कंप्रेसर यानी नॉर्मल है, यानी कि सही है, इसका कनेक्शन सही है। ये देखिए 4.2 दे रहा है। उसके बाद ये देखिए रेगुलेटिंग की स्विच के माध्यम से हम सबको बारी बारी से चलाएंगे, blower motor, swing motor, compressor. ये देखिए।